सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट हलो फ्रेंड टेक्सकाई क्लासेज में आपका स्वागत है टेक्निकल और नॉन टेक्निकल परच्छाओं के चुनिंदा विश्यों और प्रस्णों के लिए बने रहे हमारे चनल टेक्सकाई के साथ और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी वीडियो के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक और कमेंट करके हमारा प्रोस्ताहन बढ़ाए है हलो फ्रेंड आज का हमारा है कम्पलेमेंट आफ कर नमबर ठीक है यह साथ कि अब सभी को पता होगा कि कम्पलेमेंट का मतलब क्या ह agreeing का मतलब होता है कंपलीमेंट आप लोगों ने पढ़ा होगा सिंफ एवा 910 11 12 में कि कम्पलेमेंट नमबर ठीक है जैसे एगर ऊंथ 9Work20 का एंकल अंगल य embroidery का इंग को अड़ने पर क्या होता था हमारा इंट्य घाता था तह उसी तरह दोस्तों pearl कम्पॉरिमेंट का मतलब आए कि यह से कंप्ली permit के गर अम बात करें अगर जैसे हमान लेते हैं कि यह हमारा जीजिरो है ठीक है तो जीरो कोई कॉंपलिमेंट तो नहीं होता है लेकिन अगर हम प्लस वन की बात करें तो प्लस वन का कॉंपलिमेंट क्या होता है माइनस वन प्लस टू का कॉंपलिमेंट क्या होता है माइनस टू प्लस थ्री का कॉंपलिमेंट क्या होता है माइनस थ्री तो दोस्तों यानि कि एक दूसरे का पूरक हो ठीक है जैसे माल जाग एगर हमारा 90 डिगरी का हमारा कोई कोड है एक एंगल है तो एक एंगल हमारा 30 डिगरी है तो दूसरा हमारा कित्ता होगा 60 होगा तभी तो यह दोने दूसरे का कम्पलिमेंट हो कि यह पूरा कम्पलिट करेगा ठीक है तो दोस्तों सिंपल से क आने का मतलब यह है कि compliment का जो मतलब होता है वो होता है पूरक यानि कि दो संक्यां को मिला कि उसा रशा क्या बनाया जाये compliment बनाया जाये ठीक है कि जैसे आद्ल का autumn अवरत होता है। घरस्का compliment वाज democrat होता हैं यह को हम बोलते हैं फॉस्ट कॉंप्लिमेंट और दूसरे को बोलते हैं सेकेंड कॉंप्लिमेंट एक को हम बोलते हैं क्या फर्स्ट कॉंप्लिमेंट और दूसरे को हम बोलते हैं क्या तूज कॉंप्लिमेंट या फिर सेकेंड कॉंप्लिमेंट ठीक है एक को हम बोलते हैं फर्स्ट कॉंप्लिमेंट और किसी संख्या का कोई number दिया हुआ है को बाइनरी number दिया हुआ है ठीक है फर्स्ट कंप्लिमेंट हमें फाइंड आउट करना है इसमें हम कुछ नहीं करते हैं ठीक है फर्स्ट कंप्लिमेंट निकालने के लिए हम कुछ नहीं करते हैं जहां जहां पे 0 होता है जहां जहां पे 0 होता है वहां पे हम क्या कर देते हैं 1 कर देते हैं और जहां पे 1 होता है वहाँ पर हम क्या कर देते हैं जीरो कर देते हैं क्योंकि जीरो का कॉंप्लिमेंट यहाँ पर वन होगा और वन का कॉंप्लिमेंट क्या होगा जीरो होगा क्योंकि यह बाइंडी नंबर है बाइंडी नंबर में दो ही नंबर हमारे पास होते हैं जीरो होता और एक वन होता है तो 0 का compliment क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा और 1 का compliment क्या हो जाएगा ठीक है तो अगर हम बात करें जिसे low का compliment क्या होता है high होगा तो high का compliment क्या होगा low होगा clear है चलिए हम इसको आपको भी एक gamble समझाते हैं ठीक है तो माल लिजिए कि हमें कोई binding number दिया हुआ है ठीक है यह हमें कोई binding number दिया हुआ है ठीक और कह दिया कि इसका हमें क्या निकालना है first compliment निकालना है क्या निकालना है first compliment तो दोस्तों simple सा एक rule है कि अगर हम first compliment जब निकालना होता है तो जहां जहां पर one होता है वहां महां पर हम क्या कर देते हैं zero कर देते हैं और जहां जहां पर zero होता है वहां महां पर one कर देते हैं तो one का compliment क्या हो जाएगा? zero, zero का क्या हो जाएगा? one, one का zero, zero का one, one का zero, zero का one और one का zero दोस्तों यह हमारा answer हो जाएगा तो यह हमारा क्या हो जाएगा, first compliment हो जाएगा, clear है, यह एक example हम और लेकर देख लेते हैं, suppose that यह हमारा example है, one, zero, one, one, zero, one, ठीक है, इसका पूशेगा कि हमारा first compliment क्या होगा, इस binding number का first compliment क्या होगा, तो हम कुछ नहीं करेंगे, जहाँ पर one होगा, वहाँ पर क्या लिख देंग communicant हो जाएगा, clear है, किसी कोई दिक्कत, अगर यह हमारा decimal में देता है value, ठीक है, decimal में देता है, small लो, यहाँ पर five देता है, five का binary number क्यत्ता होता है, one, zero, one होता है, seven का binary कित्ता होता है, one, one, one होता है, और कह देता है कि इसका हम summation कर देते हैं, यो कर देते हैं, तो कितना हो जा हो जाएगा एटना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा 110 110 sprint 언제 दो और एक वन यह जाएगा 111 किया है तो अगर हम इसको एक सक हो जाएगे रच के सबãy subscribe अब ढूर्स सीत्हें आप हो जुब्लीमेंट क्या होगा है से पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारा बाइंडरी नंबर दिया रहता है उसका हम क्या निकलते हैं फर्स्ट कंप्लिमेंट निकालते हैं जो बाइंडरी नंबर दिया रहेगा या फिर जो भी नंबर दिया रहेगा उसका हम सबसे पहले फर्स्ट कंप्लिमेंट निकालेंगे और एड कर देंगे तो हमें two compliment मिल जाएगा चलिए example हमसमझ लेते हैं माल लेते हैं यह कोई हमारे एक number दिया हुआ है ठीक है यह हो गया हमारा 1010110 यह कोई एक हमारा bandy number दिया हुआ है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इसका निकालेंगे first compliment तो इसका first compliment क्या हो जाए वन जीरो का हो जाएगा वन वन का हो जाएगा जीरो जीरो वन जीरो वन जीरो यह हमारा क्या हो गया यह हमारा हो गया फॉस्ट कॉंप्लिमेंट क्लियर है यह हमारा क्या हो गया फॉस्ट कॉंप्लिमेंट अब हम क्या करेंगे टूज कॉंप्लिमेंट निकालने के लिए यह ज पाइडन होगा तो या हुजएगा 1010 यह हम्हAPत क्या हो गया टूज गुंप्लिमेंट इसकी स्चारज़ चलिया एक और एक्जामपल देख समझेगा सेके यह हमारा को एक वैल्म दियाँ हुआ है वन वन जीरो जीरो वन वन जीरो वन ठीक है यह कोई बाइंडरी नमबर हमको दिया हुआ है ठीक है अब हम क्या करेंगे इसका सबसे पहले इसका हम फर्स्ट कॉम्प्लिमेंट निकालेंगे तो फर्स्ट कॉम्प्लिमेंट निकालने के लिए क्या करेंगे जहां पर 1 होगा, वहाँ पर 0, जहां पर 0 होगा, वहाँ पर 1 कर देंगे, यहां पर 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, clear है, अब हम इसका निकाल देते हैं, second compliment, तो second compliment निकालने के लिए हम क्या करना होता है, यहां पर हमें एक जोड़ना होता है, last में हम क्या करते हैं, एक जोड़ देते हैं, ज इसमें आई जोडेंगे न, क्यों लिए उपर ओडहत हमारा हो गया, क्योंकि इसका निकालने तो मारा first compliment हो गया, that first compliment में हम क्या करेंगे, यी चीज़ जोडय देंगे,弐हा ग्या जे जोड़ देंगे, तो one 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 посмотрим something else, the fulfillment कॉंप्लिमेंट निकालना है सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें सबसे पहले हम इसका निकालेंगे फर्स्ट कॉंप्लिमेंट क्या निकालेंगे फर्स्ट कॉंप्लिमेंट तो क्या हो जाएगा 010.0111 हो जाएगा अब हमें क्या करना है 2's compliment निकालना है तो 2's compliment निकालने के लिए यह जो हमें 1st compliment मिला है इसमें हम क्या करेंगे 1 add करेंगे तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 1 add कर देंगे ठीक है जब दस्मलों वाला part आजाएगा जब रैडिक्स पॉइंट आजाएगा तो हम 1 यहाँ पर add नहीं करेंगे add कहाँ पर करेंगे इस्टार्टिंग में तो यह हो जाएगा हमारा 110 फिन 1 बचा तो 110 110 110 यहाँ पर आजाएगा और यह हो जाएगा 010 यह हमारा क्या हो गया टूज कॉंप्लिमेंट हो गया क्लियर है तो यह आपका homework है आपके लिए क्या है homework है पहला हो गया 1001 सेकंड हो गया हमारा 110000101 dot 001101 ठीक है तीसरा नमबर हो गया हमारा क्लियर है इसी तरह से हमारा एक जांपल और हो गया आपके लिए 875 dot 01 2 ठीक है इन तीनों का हमें क्या करना है सबसे पहले हमारा एक first compliment find करना है और उसके बाद हमें two's compliment ठीक है यानि दोनों का हमें अलग-अलग क्या करना है find out करना है ठीक है कि सबस्ट्रेक्शन आफ binary number using two's compliment method clear है ठीक है अगला topic है हमारा binary subtractions using two's compliment method ठीक है यानि कि हमको क्या करना है binary number का घटाना करना है ठीक है हम लोग simple binary number को अगर सबस्टेट करना तो घटा देते थे लेकिन अगर जब वो कहेगा कि second compliment विदी से इसको घटाना है ठीक है जब वो बोल देगा कि इसको two's compliment method सबस्टेट करिए तो हम इसको normal से हम नहीं कर सकते है ठीक है तो इसके लिए हम क्या करते है कि सबसे पहले उपर वाला part और नीचे वाला part ठीक है जिसको घटाना है जिसमें से घटाना है ठीक है इसको हम क्या बोलते है ठीक है और दूसरे वाले को हम बोलते है सबस्टेट ठीक है ये वाली value वो है जिसमें से हमको इसको क्या करना है घटाना यानि कि सब्स्टेट करना है और रिजल्ट हमको क्या मिलेगा वाई मिलता है ऐसे तो करते हैं कि उपर हमारी कोई वैल्यू दे देती है उसमें से हम क्या करते हैं छोटी वाली वैल्यू को घटा देते हैं सब्स्टेट कर देते हैं तो जिसमें से हम घटाते हैं उसको हम मायनुड करते है और तो जो result मिलेगा उसे हमें लिखना है ठीक है इसी तरह से हम क्या करते हैं इसको तो इसको करने के लिए जोड़ते कैसे हैं वो सुन लिजे ठीक है जिसको हमें घटाना है यानि कि सब्स्टेंड को जिसको हमें घटाना होता है उसका हम क्या निकालते हैं तूज कंप्लिमेंट निकालते हैं क्या निकालते हैं तूज कंप्लिमेंट हम क्या करते हैं निकालते हैं किसको जिसको हमें घटाना होता है और तूज कंप्लिमेंट निकालने के बाद जो हमारा नंबर बचा रहता है उसमें हम इसको क्या करते हैं जोड देते हैं clear हो गया जिसको हमें घटाना है जिसको हमें सब्स्टेट करना है उसका हम क्या निकालेंगे second compliment निकालेंगे second compliment निकालने के बाद minute में हम क्या करेंगे इसको जोड देंगे ठीक है तो यह हमारा हो जाएगा x1 plus x2 x2 का हमने क्या निकाला है 2's complement तो जो 2's complement आएगा उसको हम क्या करेंगे जोड देंगे तो यह हमारा क्या हो जाएगा result हो जाएगा और इसी को हम बोलते हैं कि subtraction of binary number by using 2's complement method ठीक है जब भी 2's complement विदी से गटाने के लिए कहेगा तो simple सा है कि हम x1 में से x2 को घटाएंगे ठीक तो जब भी हमको कहेगा कि second complement विदी से binary number को घटाएगे तो हम क्या करेंगे जिसको हमें घटाना होगा जिसको हमें घटाना होगा उसका हम क्या करेंगे second complement निकालेंगे और second complement निकालने के बाद जो हम जिसमें से हमको घटाना होगा यानि कि X1 में हम इसको क्या करेंगे एड कर देंगे तो हो हमारा क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा ठीक है तिलिए इसको हम एक जामपल से समझ के देखते हैं ठीक है यह हमारा एक जामपल है ठीक है कोई हमने के value लेते है वन वन जीरो जीरो वन वन यि atrás हमने क्या किया किए एक ऑपर ले लिया थबेदे हमको गटाना एक किसको仔's capac एक वन जीरो जीरो वन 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 इसको एक्टाइट करना एक किसमें से यसमें से ठीक है, यानि कि यह minuant हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, हमारा substrate हेंड हो जाएगा, तो हमें substrate को क्या करना है, minuant में से गटाना है, इसमें से जब हम इसको गटाना है तो हम इसका क्या करेंगे, second compliment निकालेंगे, तो हम आपको समझाने के लिए रहे हैं, कि हम इसको माल लेते हैं, A यह बरावर, double one, double zero, double one, ठीक है और इसको हम माल लेते हैं, क्या B, one, zero, zero, one, one, one clear है, तो इसमें से हमको क्या करना, इसको गटाना है, यानि कि A minus B हमें करना है, ठीक है, तो हमें क्या बताया था आपको कि जिसको हमें घटाना होता है तो दूसरे वाले का हम क्या निकालेंगे second compliment निकालेंगे तो इसका हम क्या करेंगे two compliment निकालेंगे तो two compliment निकालने से पहले हम क्या करते है सबसे पहले हम इसका निकालेंगे first compliment first compliment निकालने के बाद हम last में one add करेंगे और one add करने के बाद हमारा हो जाएगा second compliment तो सबसे पहले हम इसको लिख लेते हैं b वाली value को यह है हमारा one zero zero one one इसका हम first compliment निकालेंगे तो क्या हो जाएगा यह zero one one zero zero two compliment निकालने के लिए हम क्या करते हैं last में one add करते हैं तो यह हो जाएगा one zero zero one one zero यह हमारा क्या हो गया two complement हो गया अब इस two complement को क्या करेंगा हम इस से add कर देंगे तो यह हो जाएगा हमारा A की value किती है one one zero zero one one और हमारा जो B की value आई है वो कित्ती आई है 0, 1 ठीक है अब में इसको क्या करेंगे add कर देंगे 1, 1, 0 1, carry बचा 1, 1, 0 0 में 1 add होगा तो 1 हो जाएगा ये भी 1, ये 0, ये 1, 1 0 और 1, ये हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा clear है ठीक है तो सबसे बड़ी चीज क्या होगा ये हमारे पास अब हमें यहाँ पर एक चीज हमें ध्यान देना होगा कि जो हम substrate करते हैं तो last में अगर हमारा carry उत्पन होता है ठीक है अगर carry प्राप्त होती है तो हम उस carry को क्या करते हैं neglect कर देते हैं यानि कि छोड़ देते हैं और says जो हमारा answer होता है उसको हम लिख लेते हैं ठीक है तो यह जो हमें answer मिला है इसमें last में one carry प्राप्त हुआ है हुआ है ना तो इस carry को हम क्या करेंगे छोड़ देंगे इस carry को हम छोड़ देंगे और says को हम क्या करेंगे लिख लेंगे तो यह हमारा हो जाएगा answer ठीक है तो एक note करके आप लोग लिख लीजिए ठीक है दोस्तों तो इसमें एक खिले में ध्यान देना होता है कि जब हम इसको add करते हैं ठीक है जब हम इसका binary subtraction करते हैं तो हमें क्या करते हैं कि जिसको हमें घटाना होता है उसका हम क्या निकालते हैं टूज कंप्लिमेंट निकालते हैं टूज कंप्लिमेंट निकालने के बाद जिसमें से घटाना होता है उसमें हम क्या करते हैं उसको जोड़ देते हैं जोड़ने के बाद last में यह क्या है हमें carry मिला है न क्योंकि यहा यहां पर भी 6 बिट्स होने चाहिए 1,2,3,4,5,6,6 बिट्स है लेकिन यहां पर क्या है लास्ट में 7 आ रहा है ठीक है यानि कि लास्ट में जब हमारा 7 वन बिट आ रहा है कैरी आएगा एक्ष्टा बिट आएगा तो इसको हम क्या करेंगे निगलिक्ट कर देंगे और 6 जो हम 155 अहत्त करें रहा हैं यहां पर क्या आएगा पर एच्ट मोट करके लिकाया इसको को क्यी बञे diver हुर्त करेंगे कर देंगे क्या करेंगे इसे हम छोड देंगे ठीक है और सेस बीट को क्या करी जाता है लिख दिया जाता है हम ने यहां पर क्या करी जो गया है जो और यहां ठीक है जो जह निकालेंगे और उसके बाद जो हमें संख्या अप्राप्त होती है उसको हम क्या करते हैं निगेटिव चिन से लिख देते हैं क्लियर है चलिए एक एक जामपल देखे हम आपको समझा देते हैं तो हमने मान लिया एक जामपल है ठीक A is equal to 101.1101 ठीक है फिर हमने देख लिया B is equal to 101.0111 ठीक है अब हमें क्या करना है इसको सब्स्टेट करना है इसको घटाना है तो घटाने के लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले हम इसका second compliment निकालेंगे इसका second compliment निकालेंगे तो क्या आएगा second compliment जब हम निकालेंगे परस्ट कंप्लिमेंट निकालेंगे तो यह वन का क्या हो जाएगा जीरो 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 का वन क्लियर है उसके बाद जो हमारा वन है उसका हो जाएगा जीरो वन जीरो क्लियर है अब हम क्या करेंगे इसका टूज कंप्लिमेंट फाइंड आउट करेंगे तो उसके लिए हम क्या क clear है तो यह हमारा क्या हो गया choose complement अब यह हमारे b का value इतना हो गया ठीक है अब हम इसको क्या करेंगे a में add कर देंगे जैसे हम नॉर्मल करते थे a plus b को हम add कर देंगे तो जो हमें result मिलेगा वो y हो जाएगा तो a की value किती है 101.1101 फिन हमारा है यह 010.1001 add कर करेंगे और देखते हैं क्या आता है ONE ONE 0 1101 बचा 101 हो गया यह हो गया हमारा कितना यह हो जाएगा 1101 काहरी बचा 1101 कितना होगा 101 काहरी बचा 1101 काहरी बचा यहाँ पर ठीक है तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने के वाली एक चीज़ बात है जो हमने बताए थायता आपको कि अगर लास्ट में एक करी प्राप्त होता है तो students carry को क्या करेंगे neglect कर देंगे जो लास्ट में अगर करी one मिलती है तो हम क्या करेंगे देंगे और से सेंसर को Am तो लिख लेंगे तो जो हमारा answer हो जाएगा वो हो जाएगा 000.0110 यह हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा और यह answer कैसा होगा धनात्मक होगा ठीक है suppose that हम इसको decimal में change कर लेते हैं इसकी value हमार कित्ती होगी 5 और इसका कित्ता होगा 4 दो 6 और इसकी value कित्ती होगी 4 और इसकी value होगी 5 पॉइंट इसका होगा 3 और यह होगा हमारा 4 सबस्टेट कर रिंगत कित्ता आएगा 0 6 मेंस 3 गटेगा तो 3 0 आगे ना result हमरा क्या आ रहा है positive आ ठीक है 5 तो यहाँ पर हम देखे तो यह हमारी value कित्ती है 3 0 है है ना अक्टल यह हम देखने इसको यह 3 3 बीट का लेके तो यह हमारा क्या हो जाएगा 3 और यह क्या हो जाएगा 0 clear है 3 और यह हो जाएगा 0 यानिक यह भी हमारा answer कित्ना आ रहा है 10 मलो three zero clear है तो यह भी हमारा value कि यहां पर हमारा क्या हो गया satisfied हो गया जो answer हमको मिला वो किसमें मिला positive में मिला अब हम एक example देख लेते हैं कि जिसमें हमको क्या करना है zero का रिप्राप्त होती हो अगला example है हमारा suppose that हम मान लेते हैं कि 5 upon 7 minus अगर हम कलेंगे तो इसमें क्या है चाल लेते हैं 5 को हम क्या लिखेंगे 5 को हम लिख सकते हैं, अगर हम इसको hexadecimal में करते हैं, ठीक है, तो hexadecimal में क्या हो जाएगा, उसको आप्टल में लेकर हम चले थे, इसको हम hexadecimal binary कर लेते हैं, यानि कि 4 bit का लेके चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर 7 है, अगर 8 रेता तो अभी कोई दिक्कत ने होता है, हम 4 bit का लेकर चलते हैं, आपकी मर्ज़, आप 3 bit लेकर चलिए, यह होगी हमारा 5, यानि कि 4 और 1 कितना होता है, 5 होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा, हमारा 0, 1, 0, 1, 4 और 1, 5, इसकी value कित्ती होगी, 7, यानि कि 0, 1, 1, 1, 4, 2, 6, और 1, 7, अब इसको हमें क्या करना है, सबस्टेट कर रचाना है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यह जो value है, जिस जो हमाराा सब्स्टेंड है, उसको हम क्या करेंगे, 2ja compliance Budぞ přेंगे, यानि कि इसका हम क्या निकालेंगे, 221, काम्प्लीमेंट li men find out करते हैं, तो यह हो गया हमारा इसका second compliment सबसे पहले हम first compliment निकालेंगे first compliment निकालेंगे तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा one और यह बाकि क्या हो जाएगे हमारे 00 अब हम क्या करेंगे last में one add कर देंगे तो यह हो जाएगा one zero zero one तो यह हमारा क्या हो गया two compliment हो गया ठीक है यह आगे है हमारा two's complement और जो हमारा उपर था हम इसको क्या करेंगे add कर देंगे तो हमारा जो five की value कितनी थी one zero one यह था two's complement हमको मिला कितना मिला one zero zero one इसको हम क्या करेंगे add करेंगे तो add करेंगे तके आएगा one one zero one बचा तो one zero one one zero one फिर नमरा क्या बचा यहाँ पर one और zero one zero one दोस्तों यहाँ पर कोई भी carry प्राप्त नहीं हुई यहाँ पर last में कोई carry प्राप्त हुई no carry प्राप्त हुई यानि कि zero carry प्राप्त हुई तो zero carry का case क्या कहता है जिरो कहरी का case ये कहता है कि अगर हमें answer में 0 नहीं मिलता है तो हम ये जो answer हमको मिला है जो answer हमको प्राप्त हुआ है इसका हम फिन से second compliment निकालेंगे और जो answer हमको मिलेगा उसको हम minus लगाके लिख देंगे या फिर हम सब मानते हैं कि ये जो हमारा answer वो क्या है negative है ठीक है तो इसका हम क्या करेंगे second compliment निकालेंगे सबसे पहले हम इसका क्या करेंगे first compliment तो कितना हो जाएगा 0001 अब हम two compliment निकालने के लिए one add करते हैं तो हो जाएगा हमारा one one zero one कहरी बचा one zero zero लगा देंगे clear है उम्मिद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो समझ में आई होगी और अगर वीडियो समझ में आई हो अब वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को जादे से जादे सेयर करें जिससे आपको जितने भी फ्रेंड है उन्ते हमारी वीडियो सबसे पहले पहुंच चके और हाँ दोस्तों जिनको वीडियो के अपडेट नहीं मिलते हैं वो सब्सक्राइब बटन के बगल में ही एक बेल आइकन का बटन है उस बेल आइकन को प्रेस करके आल नोटिफिकेशन पर आप क्लिक कर दीजिए तो अब हमारे जितने भी वीडियो अपलोड की जाएंगे सबसे पहले आपको क्या होंगे प्राप तो एंगे ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाएंद यह आपका हमवर्क है कर्फ़ प्राप प्राप प्रेस कर्फ़ नोट जात्वर्क है